नमस्कार बच्चो आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है विशाल गुपता और आज के इस लेक्चर में हम कॉंटिन्यू करेंगे हमारा जो चैप्टर्स हमें शुरू किया था फाइल हैंलिंग उसी चैप्टर को मैं आगे कॉंटिन्यू करने जा रहा और हाटडराइव उसके बाद फाइल हैनिंग में मैंने ऐफ अब्जेक्ट बनाने की क्या जूरू होता है अव्जेक्ट बनाया तो वह किस किस मोड में खुल सकता हैं read mode में write mode में append mode में अभी तक आप ये अपंड और write नहीं कराया अभी हम सिर्फ read को लिए थे तर enabling इन वो मैंने देख लिये थे, उसके बाद कौन memory efficient है, कौन memory inefficient है, तो read के बारे में हम लोग ने जो functions का basics है, वो हमने सारे देख लिये कि read function के basics क्या है, इस वाले lecture में मेरा target ये है, कि मैं आपको उन सारे questions, उन सारे programs से वाकिव कराऊं, जो हमें paper में आ सकते हैं, जो हमसे paper में तो read programs, इसको मैं save करता हूँ, read programs.py, इस फाइल में हम सारे वा program देखेंगे, जो हमें read operation में हमें जरूरी है, ठीक है, तो सबसे पहला एक program लेते हैं, चलो basics से, मैंने देख लिया कि सबसे efficient concept ये है, read line, read line is the most efficient way, ठीक है न, ये चीज़ मैं देख चुका हूँ, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर all बताना चाहता हूँ, वो ये है, कि, जैसे मैंने f object बनाया था भी तक, f object किया, मैंने open, फिर file का नाम students, dot text file थी मेरी, उसको मैंने read mode में open किया, मैंने कुछ नहीं लिखा, इसका म तो एक बारी में read line कहा रहा हूँ, x is equal to f object dot read line, मैं ये कर रहा था, तो एक बारी में एक ही line read हो रही थी, और उसको मैंने print कर दिया, बट suppose करो कि मुझे read line function को continuously call करना है, मालो मेरी जो student dot text file है, उसको अंदर 1000 lines है, तो ऐसा तो है नहीं कि मैं बार बार 1000 बार read line manually लिखू, वो तो feasible नहीं है, मतलब इस line को मैं 1000 बार copy paste करूं, यह तो बेफकूफी है, ऐसा नहीं कर सकते हैं, तो इसका मतलब यह है कि मेरे को कोई और way out देखना पड़ेगा, जो बिलकुल read line की तरह काम करता हो, और थोड़ा से memory efficient भी रहे वो, उसके लिए एक तरीका क्या हो सकता है, मैं की length भी नहीं पता, मैं को पता ही नहीं कि file में 1000 line है, तो मैं कैसे लिखूंगी, for i in range 1000, मैं ऐसे कैसे लिख दूँ, मुझे पता ही नहीं कि file में line हैं कितनी, तो यह भी मेरे दिक्कत वाला काम हो जाएगा, तो इसके लिए हमारे पास जो सबसे easy way है, जो paper में आप से आएगा ही आएगा, और आपको paper में इसको करके आ नहीं है फिर, easy है, simple है, इस line को, हमें क्या करता है, मैंने लिख दिया, for i in f object, print i, और फिर मैंने file object को close कर दिया, यह किया मैंने, मेरा मतलब task यह था basically, very important है, यह एक तो यह याद रखना, read file line by line in memory efficient way, यह important है, ठीक है, यह तो यह याद रखना, इसमें क्या हुआ, कि मैंने file object बनाया, open करी file read mode में, फिर मैंने बोला, for i in f object, तो जब मैंने यह line लिखी, for i in f object, इसका मतलब python क्या समझता है, कि जो file object बनी भी है, जो file है, student.text file है, इस file को by default वो एक-एक line को खुद ही उठाएगा, ना आपको read call करने के ज़रूरत है, ना आपको read line call करने के ज़रूरत है, ना आपको read lines call करने के ज़रूरत है, यह by default एक-एक line को उठाएगा, खुद ही, तो उसने एक-एक line को उठाया, और आपने उस line को print करा दिया print आई, print आई, print आई तो अगर मैं i की जगा suppose line लिख दू तो easy हो जगा आप लोगों के लिए समझना variable का नाव for line in of object f object इसका मतलब है कि file के अंदर आप एक एक line को पकड़ रहे हो और उसको क्या करा दे रहे हो फिर loop के अंदर print करा रहे हो तो अब इसको मैं एक और for line in range वगेरा करने के ज़रूरत नहीं पड़ी इसमें मुझे simply क्या करना पड़ा एक loop लगाया file object के अंदर ही इसको मैं run करा गए देखता हूँ read programs.py इसको मेरी दोनों line है खुद ही print हो गई मेरे को कुछ कराने ही नहीं पड़ा ये दोनों lines खुद ही print हो गई मेरी तो इसका मतलब ये हुआ कि without reading function जो तीन function मैंने पड़े थे मैं उन तीनों के बिना भी file को read कर सकता हूँ और यही funda हम use करेंगे for line in a of object आज जितने भी programs हम करने वाले हैं उन programs में हम यही करेंगे अब मैं इसको comment कर देता हूँ पहले इसको copy भी खख लेता हूँ चलो अब मेरा program देखते हैं पहला मेरा पहला program है suppose आपके question बोला write a program to read from a file file का नाम है student or text ही है चलो and print only those lines containing character जिसमें character है suppose dollar character जिसमें हो अभी तक मैंने क्या कर रहा था मैं नीचे देखो मैं सारी line ने print कर रहा था अब मैं सारी line ने print ने करूँगा मैं जो print वाली statement है इससे पहले मैं एक check करूँगा इससे पहले एक check लगाऊँगा check कैसे लगाते if condition तो इससे पहले print करने से पहले मैं check करूँगा कि भाया अगर वो dollar उसके अंदर present है तो print करूँगा उस line को else मैं कुछ नहीं करूँगा तो एक if condition लगा दूँगा इस print से पहले जो check करेगा कि dollar इसके अंदर है या नहीं है तो exactly same जो मैंने copy किया था उसको मैं पेस्ट कर देता हूं यहां पर इसको uncomment करता हूं यह लिखा था मैंने मैंने सिर्फ इतना करना है अभी मेरी student draw text में मैं ऐसा करता हूं second line यह third line में मैं dollar डाल देता हूं कुछ भी लिखा मैंने suppose टुड़े इस सैटरड़े और वन डॉलर वन डॉलर वन डॉलर वन डॉलर इस उगल तो 70 रूपीज यह मेरी एक ऐसा कुछ है ठीक है यह मेरी फाइल है student dot text फाइल अब मैंने उसमें read program करने मैंने यह वाली फाइल खो ली मैंने बोला फाइल को आप open करो, f object के अंदर एक एक align को पकड़ो पहले-पहली हुई को पढ़ेगा फिर अगली को फिर अगली फिर इस एसको print नहीं करूँगा मैं एक जम से इसको print करने से पहले मैं एक if लगां ऑकि if ॡॉलर इन लाइन अगर डॉलर उस लाइन के अंदर है तो मैं उसको प्रिंट करूंगा तो इसलिए मैंने उसको इंडेंट कर दिया इफ रे अंदर endurance नहीं लिख रहाँ, else नहीं लिखने का कारण क्या है क्योंकि अगर d डॉलर नहीं यह तो कुछ प्रिंट करना ही है तो मैं else क्यों लिखूँ अब $ अगर होगा तो उसमें वो लाइन को प्रिंट कर देगाँ तो मेरी फाइल में कौन सी लाइन में $ है? सिर्फ इस वाली लाइन में $ है तो अब सिर्फ ये वाली लाइन प्रिंट होईगी एक बार अन करके देख लेते हैं फाइल को सिर्फ मेरी last line प्रिंट हुई है क्यों क्योंकि उसके अंदर उसको डॉलर मिल गया और किसी line के अंदर उसको डॉलर नहीं मिला तो ये चीज़ हमें आद रखने है इस तरह से आप से कोई भी character पूछा जा सकता है कहने का मतलब है इसको मैं comment कर देता हूँ एक बार दुपारा से अगला प्रोग्राम देखते हैं हो सकते आप से बोले जाए कि ऐसी एक file रीट करो जिसमें character हो ere अब जैसे interesting में ere एक साथ आ रहा देखो तो अगर मैंने बोला कि character ere होना चाहिए तो ere देखते हैं अब देखो मैंने लिखा small ere और यहाँ पर है capital ere तो मैं यहाँ पर dollar की जगाँ अब क्या लिख दूँगा सिर्फ ere तो जहाँ पर भी उसको ere दिखेगा जिससे interesting में दिखा इस line में भले e भी है, r भी है और e भी है लेकिन वो तीनों एक साथ नहीं है, मतलब बिल्कुली ere का exact combination चाहिए मुझे ठीक है, तो अब इसको मैं इब प्रिंट करता हूँ देखते हैं कोई line प्रिंट हो रही है या नहीं हो रही clear करके कोई line प्रिंट नहीं होई, क्योंकि इस character की कोई नहीं है अब आप बोलोगे इंट्रस्टिंग में तो ere एक साथ है, लेकिन इंट्रस्टिंग में जो ere है वो capital में है और आपने जो dollar की जगए ere लिखे है वो small है, अगर मैं इसको capital कर दूँ और अब देखूं तो मेरी इंट्रस्टिंग वाला line आ गई देखो क्यों क्योंकि उसको उसमें ere नाम का एक सब स्ट्रिंग जैसे subset होता है वैसी एक स्ट्रिंग की सब स्ट्रिंग मिल गई उसको तो आप कोई भी आपको कोई भी pattern बोल जाए कि वो कोई ये pattern उसमें है कि नहीं है तो आप वो pattern देख सकते हो डिरेक्टली इस तरह से करके ठीक हैं और क्या प्रोग्राम देख सकते हैं एक प्रोग्राम आपका यह हो सकता है कि सपोस कीजिए आपको बोल दिया जाए कि राइट प्रोग्राम टू रीड फ्रॉम आ फाइल एंड काउंट दा नंबर आउफ लाइन सिंद फाइल कि उसमें कितनी लाइने हैं काउंट करने में को नंबर आउफ लाइन को अगें एफ अबजेक्ट को मैं पहले उपन करूंगा पाइल का नाम दिया ऊसको मैंने डीड मोर्ड में खोला आर नहीं भी लिकुंगा तो भी चलेगा फिर मैंने बोला एक वरीबrån बनाया और ौइन रीड लाइन्स कर रहा चैuger थ्यों क्यों रीड लाइन्स में क्या होता है स्वारी लाइने पूरी फाइल एक बारी में read होगी और list की form में आ जाएगी और मैंने पिछली class में बताया था कि list के अंदर जितने element होंगे मेरी file के अंदर उत्तरी line है तो मैं अब देख लूँगा length नाम का एक variable बनाया जो कि है length of data from file data from file basically क्या है इसके ओपर mouse लेकर जाता हूँ तो देखो क्या लिखा रहा है list list लिखा रहा है देखो ठीक है ना तो मेरी list की length क्या है और उस print कर दूँगा मैं उस length को और फिर जब मेरा सारा काम हो गया file को मैं close कर दूँगा रो जी ये मेरा काम हो गया अब इसको मेरी file में भी कितनी line है देखो इस समय चार lines है ये बरन करके देखते हैं clear किया चार print हो गया क्यों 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 कि मेरी file में चार lines है लेकिन वो ही यहां पर भी पंगा क्या है कि ये एक memory inefficient way है कि मेरे को सिर्फ number of lines को count करना है और उसके लिए मैं इतना सारा data उठा कर ला रहा हूँ मैं पूरा data क्यों उठा कर ला रहा हूँ एक बारी में मेरा file है भी हो जाएगी तो मैं इसकी जगा क्या करता हूँ memory efficient way शुरू करता हूँ इसको as it is copy करके इस program को करने का second way देखता हूँ second way या better way कह लो better way इसको मैंने uncomment किया मैंने file को open किया अब इस line को अटा दूँ मैं बीच का ही जो है इसको अटा देखा हूँ मैंने क्या करना है for line in f object अब वो क्या कर रहा है f object में एक-एक line को उठा रहा है तो मैं क्या करना है मेरे को count नाम का एक variable ले ले लेता हूँ मैं जो की initially zero है count is equal to zero मैं मान के चलता हूँ file में कुछ नहीं है जैसी line टकराई एक line मिली मैंने कर देना count is equal to count plus one और फिर बाहर loop से बाहर निकल के print कर दूँगा मैं count को लूप के अंदर नहीं करूँगा लूप के अंदर करूँगा तो count में 0,1,2,3 ऐसे प्रिंट होगा नहीं में count को बाद में प्रिंट करना last में मैंने file को run करा देखो 4 प्रिंट हो गया मेरा तो यह एक memory efficient way है better way है compare to जो हमने अभी पढ़ा उसके क्यों कि इसमें read lines heavy function है वो सारे file एक बारी में read करेगा मेरा program हेवी हो सकता है इसमें क्या है for line in f object एक बारी में 1 line read करी में को पता चल गया 1 line read हो गई तो मैंने count को in increment कर दिया कि भाई 1 line read हो गई फिर अखली line read हो गई जितनी बार मेरी line read होगी, मैं count नाम के variable को increment करता जाओँगा, ठीक है, तो यह हो गया मेरा, क्या चीज, count of lines, अब ऐसे ही suppose करो, मेरे को एक और program लिखना है, write a program to read from a file and count the number of words in the file, मैं को count the number of words करना है, ना कि line है, मैं को line है नहीं read करने हैं, मैं को words read करने हैं, again, file object को पहले open करूँगा, यहीं से copy कर लेता हूँ, मैं बार बार ने लिख रहा हूँ, file object को open करना है हमें, उसके बाद count is equal to zero ले लिया, चलो, अभी इसका बीच का मैं देखते हैं, हमें क्या करना है, अब मुझे क्या करना होगा, अब इसमें ध्यान देना, words को count करने के लिए, एक तरीका तो यह ही है कि हाँ मैं read function कॉल कर दूँ, अब से easy, x is equal to f object dot read, पूरे को मैंने read कर लिया, उसके बाद, जब मैंने read किया, read करने के बाद, हमें पता होना चीए, एक split function हमने पढ़ा था last year, मैं वो बता लेता हूँ, क्या होता है split function, split function होता है, strings पे, function on strings, जैसे क्या होता है, suppose करो मेरी एक string है, string का नाम variable है x, x is equal to hello world this fine morning, hello world this fine morning, यह मेरी एक string है, अगर मैंने बोला x dot split, और उसको मैंने y में डाल दिया, x dot split करा और y में डाल दिया, तो इसमें क्या होता है, x dot split क्या करता है वो समझो, x dot split basically क्या करता है, इसको split कर देगा, split क्या होता है, तोड़ देगा, तुपड़े तुपड़े कर देगा, और किस तरह से करेगा, जहाँ जहाँ पर उसको space दिखेगा ना, एक space यहाँ है, एक या एक से ज़्यादा भी दिखेगा तो भी, space को consider नहीं करेगा, space के around वो तोड़ देगा, जितने, मालों यहाँ पर दो space थे, यहाँ पर एक यह space था, तो जितने भी space तो फर्क नहीं पड़ता, वो spaces को तोड़ देता है, space को तोड़ दिया, इस space को तोड़ दिया, ठीक है, तो split कर दिया उसमें, और एक्स को पूरी को split किया, और इजनल एक्स को change कर सकता है क्या, नहीं, और इजनल एक्स को कैसे change कर देगा, क्योंकि strings को immutable होती है, तो इसने क्या किया, इन सब को तोड़ा, और इसको as a string, as a list बना दिया, hello, फिर अगला word कहा मिला उसको, space के बाद, world, फिर अगला word कहा मिला, space के बाद, this, अगला word क्या मिला, fine, अगला word क्या मिला, morning, तो इस तरह से उसको ये सारे words मिले और उसने ये list y को allot कर दी, कि y तेरी value है, ये list, you are this list, तो y क्या है, एक list है, जिसमें hello world, this fine morning, ये 5 characters है, अगर मैं y की length देखू, length of y, तो वो 5 होगी, तो एक किसम से y की जितनी length है, मेरी string में उतने ही words है, मैं कह सकता हूँ, देखू न, y की length के 5 है, और मेरी string क्या थी x, और x के अंदर कितने words है, देखो x के अंदर कितने words है, एक, दो, तीन, चार, और 5, इसका मतलब य ये है कि, अगर मेरे पास कोई string है, और अगर मुझे number of words को count करना है, तो मैं simply उसको split कर दूँगा, और split करने के बार, मैं जो भी list बनी, उसकी length निकाल लूँगा, तो यहाँ पर मैंने अगर length निकाली y की, तो 5 आया, तो इसका मतलब मेरे words कितने हैं string में 5, तो similarly मैं कर सकता हूँ, अपने इस program में जो मैंने भी आप, हमने visual studio code में लिखा, एक चीज़ और बताना चाहूँगा, हाथ के याथ, जैसे suppose मेरी जो string है, अगर वो string मेरी x है, ये, suppose करो hello, semi colon, world, space है ही नही, semi colon, this, semi colon, fine, semi colon, morning, मान लो, मेरे पास, na, space नहीं है, semi colon है, और मेरे को बोला गया है कि, जहाँ जहाँ पर, आपको semi colon टकराएगा, आप वहाँ से split कर दो, तो मैं कैसे split करूँगा, y is equal to x dot split, अब ही तक मैंने split के अंदर कुछ नहीं लिखा था, अगर मैंने split के अंदर कुछ नहीं लिखा, तो by default वो space के across split कर देगा, जैसे हमने ओपर देख लिया, क्योंकि split के अंदर कुछ नहीं लिखा था, वो space को as a gap मान रहा था, लेकिन अगर मैं split के अंदर लिख देता हूं, inverted commas के अंदर semi colon, तो अब क्या करेगा, ये x को देखेगा, string को, जहाँ जहाँ पर उसको semi colon टकराएगा वो space की तरह इसको, इसके across words को split कर देगा, तोड़ देगा, break कर देगा, तो इनको consider नहीं करेगा, अभी भी वो list बनाएगा, hello की, world की, this की, fine की, और morning की, और y में डाल देगा, तो ऐसा नहीं है कि split हमेशा space के across हो सकता है, split आप किसी भी character के across कर सकते हो, बस अगर space नहीं है, space के अलावा कुछ है, तो आपको उसको bracket के अंदर बताना पड़ेगा, कि x को split कर दो, किस character के across, semi column के across, ठीक है, तो ये मुझे समझ आ गया, और अगर कुछ नहीं लिखा तो space के across, अब इस program को देखते हैं, मैंने क्या किया, read करा, read किया, तो read में क्या होता था, मेरी पूरी file read होकर आजेगी, और x नाम के variable में save हो गई, ठीक है, अब x नाम के variable में जब वो पूरी file read हो गई, तो वो क्या है, क्योंकि मेरी student जो है text file है, एक किसम से इसका मतलब वो spring है, तो मैं लिख सकता हूँ, कि y is equal to x.split, split कर दिया, और उसके बाद मैंने length नाम का एक variable बनानी है, जो कि length है y गी, और फिर print करा दिया है, मैंने length को, तो मेरे को जो भी print होगा, उतने number of words होंगे, मैं बस समझा चुका हूँ ये चीज, बस अब इसको हम run करके देखते हैं, अगर समझ नहीं आई, please एक बार rewind करके, द जरूर use होगा आपके paper में, split function आपको जरूर आना चाहिए, 22, ये बोटे 22 words हैं, ये पर देखते हैं count करके, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, गैरा, बारा, तेरा, चौदा, पंदा, सोला, सतरा, अठारा, उननेस, बीस, एक्यस, बाईस, पूरे 22 words ह स्पेस को सिर्फ स्पेस के across break करेगा, आप ये मन सोचना की dot को क्यों ले लिया, exclamation mark को क्यों ले लिया, don't के inverted comma को क्यों ले लिया, नहीं, वो लेगा, मैंने बताया है ना, अगर आपने split के अंदर कुछ नहीं लिखा, तो वो सिर्फ spaces को देखेगा, spaces को हटाएगा, बस, और किसी चीज को अपने margin से नहीं अटाएगा, तो 22 word है, देखो 22 lengthy list की, तो print हो गया, इस तरह से मैंने read करके number of words को count कर लिया, ये एक तरह का प्रोग्राम है, हमें number of lines और number of words किसी भी python file में read, किसी भी text file में read करना आना ही चाहिए, क्योंकि paper में ये बहुत common तरह के programs हैं, जो आ कर जाता है, कि एक ऐसी file read करनी है, मेरा program है, write a program, to read from a file, from a text file basically, कहा जाए तो text file है वैसे तो, है न, read from a text file, and display the count of vowels and consonants in the file ठीक है, मेरे को क्या करना है, एक file, read करनी है, text file, उसके अंदर देखने कि कितने vowels हैं, और कितने consonants हैं, मुझे सिर्फ ये देखना है, ठीक है, चलो, आप इसके लिए मैं क्या करूँ, मैंने वही करना है, नीचे सो copy paste पहले तो, क्योंकि वही सेम करकी है, file को open करने, perform करने operation, और नीचे close कर देना है, बल जो operation है, अब वो change हो जाएगा, ओपर की और नीचे की line तो same ही रहेगी, मैंने file को read करना है, अब मैंने क्या करना है, अब मुझे ऐसा करना है, कि file को read करना ही है, for line in F object, मैंने अब एक-एक line को read करा, मैंने पहली line को read करा, पहली line में कितने wobbles है, फिर अगली line को read करूँगा, उसमें कितने wobbles है, इन सब line को read करके, क्योंकि मैं memory efficient चाहता हूँ, चाहूं तो मैं directly read function को call कर लो, लेकिन मैं read को नहीं call करता, चलो, मैंने एक बारी में एक line को read करा, अब उस line में मैं देखूँँगा कि, कौन से, कौन से जो है, व लाइन क्या है, वो खुद एक string है, line भी तो एक string है न, जैसे मेरी यह जो पहली line है, पहली बार मेरी line के अंदर क्या आएगा, यह वली line आएगी, जो कि खुद क्या है, एक string है, अब इस string में में मेरे को iteration करनी है, मेरे को इस string में for character in this line, जो कि string है, हर character को उठाया, और check करा, if character in vowel है, अगर वो character in में से कोई है, तो आप vowel count को बढ़ा दो, प्रस बन कर दो, और initially मैं vowel count को क्या कर देता हूँ, 0, similarly, एक consonant count भी ले ले दा हूँ, consonant count, नाम का variable, जो कि 0 है initially, ठीक है, अगर मेरे character a, e, i, o, u में है, तो तो मैं vowel count को बढ़ा दूँ, ठीक है, else, मैं consonant count को बढ़ा दूँगा, और अपनी file में से, मैं assume करके चल रहा हूँ, कि numbers है ही नहीं, तो मैं इस line को अठा रहता हूँ, मैं मान के चल दो, मेरी file में number है ही नहीं, मतलब सिर्फ characters हैं, ये special symbols भी नहीं है, चल लो, ये है मेरी, simple सी file है, मैंने, जो आलतु-फालतु के simple थे, अब sim, मतलब मैं मान के चल दो, मेरी जो file है, उसमें सिर्फ English के characters हैं, exclamation mark, inverted comma, comma, mathematics का कोई formula कुछ नहीं है, simple से सिर्फ English के words है, या तो vowel होगा या consonant होगा, तो इसलिए मैंने else लिग दिया, तो मेरा vowel count हो जएगा, अब मैंने क्या किया, पहले मैंने पहली line को read करा, फिर उस line में हर character को read करा, तो पहला character read किया उसको चेक किया अगला character read किया उसको चेक किया फिर अगला character read करूँगा उसको चेक करूँगा तो जोन सी condition true होगी उस count को बढ़ाता जाँगा फिर जब मिली सारी line ने read हो गई सारे character read हो गई और सारे character check हो गई तो लूप के बाहर आके मैं प्रिंट कर दूँगा vowels count is कितना vowel count और consonants का count कितना होगा consonant count ये मेरा program बन गया और फिर मैंने file को close कर दिया अब इसको मैं रन करके देखता हूँ clear किया vowel count मेरा 33 है consonant count मेरा 70 है तो इस file में मेरे कितने vowels है 33 चाहो तो count कर ले न अपने घर पे एक बार ठीक है तो ये मेरा program है इस तरह के program आपके paper में बहुत आते हैं अगर आपको ये program समझ आ गया है तो बहुत अच्छी बात है इसका मतलब आपको file handling easily समझ आने लग गया है नहीं समझ आया please rewind करो दुबारा देखो इस program को खुद बना कर देखना आपको पका समझ आ जाएगा ठीक है ना इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है बहुत simple से programs हैं और यह हमें paper में आते ही आते हैं तो हमें करने पड़ेंगे ठीक है अब मैंको क्या करना है एक और program करते हैं मैंने एक program करना है जिसमें न यह ऐसा करना है कि एक file से read करना है मुझे basically write a program to read from a text file and display each word by a hash separated by a hash मतलब हर word में मेरे को separate कर देना है hash से अब यहां पर मेरे को समझ आ गए कि मुझे हर पूरी file में से एक-एक word निकालना है अब word निकालने के लिए मेरे को मैं word कैसे निकालूँगा जैसे ही मेरी किसी भी file में space आता है तो मेरे को समझ आ जाता है कि हाँ भी यहां पर मेरा word खतम हो गया तो इसका मतलब मुझे space के across अपनी file को क्या करना पड़ेगा split करना पड़ेगा जो चीज मैंने अभी नीचे करी थी split function याद करो count the number of words में क्यों कि मेरे को यहां पर count तो एक साथ रख दूँगा तो computer science एक word खुद एक word बन जाएगा लेकिन अगर मैंने computer और science के बीच में space डाल दिया तो computer एक word है और science एक word है तो आपको यह word different हो गया यह कैसे पता चला उनके बीच का space देखके और अगर आपको space प्रोग्राम में देखना है तो आपको split करना पड़ेगा तो वही चीज़ जो मैंने नीचे करी थी वो exactly same चीज़ हमें यहां पर करनी है इसको मैं copy based करता हूँ और यह बार देखते हैं हम दुबारा इसको फिर मैंने क्या किया file object को open किया reading के लिए उसके बाद मैंने file को पूरी को read कर लिया फिर मैंने file को split करा split क्यों किया split इसलिए कि मैं को सारे words को अलग-अलग करना है अब सारे words मेरे पास आ लगे अब यहां पर मुझे length नहीं निकालनी है तो इसका काम नहीं है मुझे यहां पर अब क्या करना है वाई नाम की जो list बन गई है क्योंकि split क्या करता है list बनाता रही याद करो हर word को तोड़ देगा मलब पूरी file को words में तोड़ देगा और उन words को एक list में डाल कर आपको return कर देगा वाई के अंदर एक separated वो आ गई मेरे पास क्या सकता हूँ words की list आ गई अब मुझे कुछ नहीं करना y के जो भी elements है उनको one by one print कर देना है और सब के आखरी में hash लगा देना है क्यों क्योंकि मेरे को बोला जा रहा है separated by a hash hash हो, dollar हो, percentage हो, कुछ भी हो ठीक है उसके लिए मैं क्या करना है अब मैं करूँगा for i in y क्योंकि अब मेरे को y के अंदर का एक एक element उठाना है और y क्या है list है मैंने for i in range range नहीं लिखा i के अंदर indexes नहीं आएंगे i के अंदर सीधा value आईगी जो उस list के अंदर exist कर रही है और मैंने क्या कर दूँगा print i अब अगर मैं print i करता हूँ तो क्या है कि पहली बार में c प्रिंट होगा बना computer प्रिंट हो जाएगा अगली बार में science प्रिंट हो जाएगा अगली बार में interesting एब बार run करके देखते है इसको run किया तो देखो हर word अलग-अलग line में आ रहा है लेकिन मेरे को इनके बीच में hash चाहिए computer, science तो इनके बीच में hash कैसे आएगा मेरे को पता है कि print जो है वो हमेशा अगली line में लेके जाता है अगर मैं यहाँ पर लिग दू end is equal to hash इसका मतलब क्या है जैसे ही एक word आए आए को प्रिंट किया first time आए के अंदर क्या है computer आपने computer को प्रिंट किया अब आप end में इसके new line मतलब करो आप इसके end में hash लगा दो फिर आप science को प्रिंट करो कि इसके आखरी में hash लगा दो तो सारे words किस से separate हो जाएगे automatically hash से क्लियर करके देखें और रण करता हूं दुबारा अब देखो मेरे सारे words आ गए और यह हैस से separated है computer hash science hash is hash and hash तो जो मेरा प्रोग्राम था हैश हो परसंट हो जो डॉलर और कुछ भी हो आपको सिर्फ एक split function call करके print करा दिया लूप में लेकिन उसके end में मैंने बता दिया कि end में आपको क्या करना है hash लगा देना है space नहीं देना अगली line में नहीं लेके जाना आपको सिर्फ एक hash लगा देना है तो हमारे reads से related जतने functions ते जतने variety के functions हो सकते हैं मैंने कोशिश करिए सारे cover करने की अगर किसी तरह का function रह गया हो कोई किसी तरह का program रह गया हो या आपका कोई doubt है तो आप मैंसे पूछ सकते हैं क्लास में या phone करके जैसे भी हम उसको एक बार next class में आने वाली classes में मैं कोशिश रहेगी कि मैं उनको cover up कर लूँ मेरे इसाब से read में इनके बाहर से कोई और function नहीं आएगा एक ये तरह के function हो सकते हैं कि read करके आपको read आपने किसी file से read किया और फिर उसमें से किसी condition की basis पे आपने किसी और file के अंदर write करा उस तरह के program हम बाद में देखेंगे क्योंकि अभी तक मैंने सिर्फ आपको read line पढ़ाया है read operation पढ़ाया है मैंने अभी तक आपको write operation नहीं पढ़ाया जब मैं आपको write operation पढ़ा दूँगा तो आपको easily उस तरह के program में समझा जाएंगे मतलब यहां पर जैसे यह program फिल में दुबारा आपको समय दिखाऊंगा और इसी anyway इसी को पूरा copy करके इसको मैं modify करूँगा कि print कराया है ना print ना करके write कराऊंगा तो हम बाद में देखें thank you for being with me have a nice day